सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको ट्रेन में tatkal ticket book करना सिखाएंगे। tatkal ticket kaise book करते हैं ये आपको हम इस video के माध्यम से लाइव दिखाएंगे और स्टेप बाय स्टेप सारी प्रक्रिया दिखाएंगे। इसमें ट्रेन में GENERAL QUOTA, TATKAL QUOTA, दो कोटा रहते हैं। जनरल आप एक महीने पहले, दो महीने पहले, तीन महीने पहले भी बुक कर सकते हैं, पर tatkal ticket अपनी जर्नी से एक दिन पहले ही कर सकते हैं। इसमें जो एसी का टिकट रहता है वो दस बजे से सुबह और नॉन एसी का टिकट ग्यारह बजे सुबह से रहता है। तो चलिए आप लोग video को शुरू से लेकर अंत तक देखें, जिससे कि सारी प्रक्रिया आप आसानी से समझ सकें। तो चलिए video को शुरू करते हैं। स्क्रीन पर आते हैं, उसके बाद में IRCTC rail connect पे क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरे सामने इस तरह का एक पेज ओपन होकर आएगा। तो वहाँ पर हम लोग पहले से ही सारी डिटेल फिल कर लेंगे। तो यहाँ लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन पेज ओपन होकर आएगा। तो हम लोग यहाँ पर अपना पिन और कैप्चा यहाँ पर एंटर कर लेते हैं। जैसा आप लोग देख रहे हैं, हमने कैप्चा एंटर किया है और उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कैप्चा इनवैलिड बता दिया, दोबारा से नया कैप्चा आ गया है, दोबारा से डाल करके यहाँ पे लॉगिन करेंगे। जैसे ही हम लोग लॉगिन करते हैं तो इस तरह का हमारा पेज ओपन होकर आएगा। हमारा भी यूज़र वेरीफाई कर रहा है, तो ये देखिए पेज ओपन होकर आ गया है। हम लोग लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पे ट्रेन बुक टिकट पे जाएंगे। यहाँ पे मैंने पहले ही फर्रुखाबाद से न्यू दिल्ली सेलेक्ट कर लिया है। क्लास में ऑल क्लास है, कोटा जनरल दिखा रहा है। अब हम लोग वापस जा रहे हैं। सबसे पहले हम लोगों को मास्टर लिस्ट तैयार करनी है। तो आप देख रहे हैं नीचे my account पे क्लिक करेंगे। जैसे ही my account पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सारी चीज़ें my profile, IRCTC wallet, my master list खुल के आएगा। तो हम लोग माई मास्टर लिस्ट पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हम लोग अपनी मास्टर तैयार करेंगे। मास्टर लिस्ट मैंने पहले से ही तैयार कर ली है। तो यहाँ पे अगर नई मास्टर लिस्ट तैयार करनी है तो ऊपर कॉर्नर पे ऐड पैसेंजर पे क्लिक करेंगे। जैसे ऐड पैसेंजर पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने मैसेज आ गया है। इसमें लिखा है नौ पचपन से पहले ही मास्टर लिस्ट तैयार कर लेनी है, उसके बाद नहीं होगी। आप लोग देख रहे हैं नौ छप्पन हो गया है। हम लोग आपको लाइव करके दिखाएंगे। ट्रेन दस बजे से एसी की ट्रेन बुक करके दिखाएंगे। तो हम लोग वापस स्क्रीन पर आते हैं और यहाँ पर बुक टिकट पे क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे फर्रुखाबाद से न्यू दिल्ली की टिकट बुक करना है, all class, quota general select है, तो हम लोग यहाँ पे तत्काल सेलेक्ट कर लेते हैं। हमने सारा कुछ सेलेक्ट कर लिया। देखिए कोटा तत्काल जो डिपार्चर डेट सोलह सेलेक्ट कर ली है और उसके बाद में हम लोग यहाँ पर सर्च ट्रेन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग सर्च ट्रेन पर क्लिक करेंगे तो मेरे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। आप लोग देख रहे हैं हमारा कालिंदी एक्सप्रेस सर्च होकर आ गए। थर्ड एसी क्लिक करेंगे, अभी 20 सीटें दिखा रहा है, confirm करेंगे, सारी डिटेल भरेंगे, मास्टर लिस्ट तैयार कर ली, सेलेक्ट का पैसेंजर करेंगे। देखिए अभी 20 टिकट शो हो रही हैं। हम लोग बुक टिकट पे क्लिक करते हैं। जल्दी जल्दी हम लोग करेंगे क्योंकि 10 बज चुका है। तो यहाँ पे हमारी अभी बुक टिकट हो रही है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रही हैं। अरे इसने हमें मेन पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया है, तो हम लोग जल्दी से पिन डाल करके दोबारा से लॉगिन करेंगे, क्योंकि नेटवर्क पे इतना कंजेशन रहता है जिस वजह से नेट स्लो होने की वजह से रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो हम लोग फिर से लॉगिन कर रहे हैं, तो हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। टिकट हम लोग बुक करेंगे, दोबारा से सर्च ट्रेन पे क्लिक करेंगे। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे 20 टिकट अभी भी शो हो रही हैं, जबकि दस बज के एक मिनट हो चुका है। तो हम लोग दोबारा से इस पर 16 तारीख वाली डेट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद तुरंत ही पैसेंजर डिटेल confirm करेंगे, सारी डिटेल तुरंत ही फिल करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पर शो हो रहा है। तुरंत ही रिव्यू जर्नी डिटेल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे थ्रू भीम यूपीआई करेंगे और रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। मेरी टिकट बुक हो रही है। ये देखिए अभी भी 15 सीट बची हुई हैं, सारी डिटेल ओपन होकर आ गई है। तो हम लोग यहाँ पर कैप्चा कोड डाल करके प्रोसीड टू पे बटन पे क्लिक करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर कैप्चा एंटर करते हैं। ये देखिए हम लोगों ने कैप्चा एंटर कर लिया है और प्रोसीड टू पे बटन पे क्लिक करेंगे। अरे इनवैलिड कैप्चा बता दिया, परेशान होना नहीं, दोबारा से कैप्चा डालना है। कैप्चा फिल कर रहे हैं और उसके बाद में प्रोसीड टू पे बटन पे क्लिक करते हैं। तो भीम यूपीआई सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में पेमेंट करेंगे। तो ये हमें अपने मेन पेज पे ले आएगा। तो हम लोग यहाँ पे यूपीआई आईडी डालेंगे, जो हमारी यूपीआई आईडी है। उसके बाद हम लोग वेरीफाई करेंगे तो ये पेज हमें मेरे फ़ोन पे पर रिडायरेक्ट कर देगा। जैसे ही मुझे फ़ोन पे पर रिडायरेक्ट करना है तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे और मैंने मेन स्क्रीन पर एक पॉपअप विंडो खुल के आएगी, उसमें हम लोग वहाँ से पेमेंट डन करेंगे। तो ये देखिए हम लोग फ़ोन पे पे हमारा पेज रिडायरेक्ट हो गया है। अब हम लोग फ़ोन पे पे जाके पेमेंट कर रहे हैं। जैसे ही पेमेंट डन होगा तो यहाँ पे प्रोसेसिंग लिख के आएगा। देखिए हमने पेमेंट कर दिया है, यहाँ पे प्रोसेसिंग लिख कर आ रहा है। तो हमारा पेमेंट जैसे ही कंप्लीट होगा मेरी टिकट बुक हो जाएगी। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हमारी टिकट बुक हो गई है। इसी तरह से हम लोग तत्काल टिकट बुक कर सकते हैं और जनरल टिकट जनरल कोटा में कैसे बुक करते हैं इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। तो आप लोग देख रहे हैं कि मेरी टिकट बहुत ही आसान स्टेप्स को फॉलो करके बुक हो गई है।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने फ़ोन पे से पेमेंट कर दिया है और मेरी टिकट कंफर्म बुक हो गई है। तो हम लोग टिकट को चेक करने के लिए हम लोग माई ट्रांजैक्शन पे क्लिक करेंगे और जब माई ट्रांजैक्शन पे जाएंगे तो आप देख रहे हैं last transaction, my bookings, failed, cancel ticket, TDR, ticket refund, सारी हिस्ट्री इसमें दिखाई देगी। जो भी आपने ट्रांजैक्शन से रिलेटेड जो भी हिस्ट्री है, टिकट कैंसिल की है या ट्रांजैक्शन फेल हो गया है, मेरी बुकिंग कंफर्म हो गई, सारा कुछ डिटेल आपको इसमें दिखाई देगा। तो जैसे हम अगर टिकट देखना चाहेंगे तो हम अपना लास्ट ट्रांजैक्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख रहे हैं कि मैंने कालिंद्री एक्सप्रेस की एक टिकट बुक करी है तत्काल में। तो इसमें दिखा रहा है हमारा स्टेटस, देखिए आप लोग यहाँ पे स्टेटस जो है वो बुकड दिखा रहा है यहाँ पे। तो हमारी टिकट बुक हो गई है। आप इसको टिकट को पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि आपको टिकट अपनी सेव करनी है तो ये इस तरह के यहाँ पे आप पीडीएफ में सेव कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे या शेयर करना है तो यहाँ शेयर बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में कहीं भी आपको शेयर करनी है व्हाट्सएप आप लोग शेयर करेंगे। तो आप लोग इसी तरह से तत्काल टिकट बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर मन में आपके कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।